हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? मैं राजन चौधरी हाजिर हुआ हूं आपके लिए आज कुछ Vacancies लेकर के। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त नौकरी चाहते हैं, पर होता क्या है हमारे साथ, हम जॉब इजीली कर नहीं पाते हैं। हमें मार्केट में जॉब नहीं मिलती है, हमें बहुत धक्के खाने पड़ते हैं और उसके बाद हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। हमेशा की तरह मैं ये बात आपसे जरूर शेयर करूंगा इस वीडियो में कि जो भी Vacancies मैं आपको बताता हूं, इन Vacancies में मैं किसी भी तरह का कोई भी चार्ज नहीं लेता हूं। मेरी ये Vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती हैं ताकि मैं इस देश में से, इस समाज में से बेरोजगारी को खत्म करने में अपना एक अहम रोल अदा कर पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि सभी को कहीं ना कहीं रोजगार दिला पाऊं। मेरी कोशिश रहती है कि कोई भी मेरा भाई बहन दोस्त भूखा नहीं सोना चाहिए, उसको कहीं ना कहीं रोजगार जरूर मिलना चाहिए। और हमेशा की तरह आपसे एक बात मैं ये भी शेयर करता हूं कि प्लीज गलत कंसल्टेंट्स के चक्कर में मत फंसा करो। बहुत सारे आप भाई बहन दोस्त पांच पांच हजार दस दस हजार कंसल्टेंट्स को देकर के आ जाते हो advance में, उसके बावजूद आपकी नौकरी नहीं लगती है। मेरे बहुत सारे भाई बहन दोस्त उस चक्कर में कंसल्टेंट्स के आगे पीछे घूमते हैं, उनके चक्कर मारते हैं, उनको कॉल्स करते हैं, उसके बावजूद उनकी नौकरी नहीं लगती है। और होता क्या है कि आपकी कॉल्स भी पिक नहीं की जाती हैं और लास्ट में हम एक डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं। कई बार तो मेरे बहुत भाई बहनों दोस्तों के साथ एक गलत काम भी हो जाता है, उनके करियर के साथ खिलवाड़ किया जाता है, उनके करियर को बर्बाद किया जाता है। हम बनना अकाउंटेंट चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी अकाउंटेंट की होती है और बना हमें क्या दिया जाता है? रिसेप्शनिस्ट। हम बनना इंजीनियर चाहते हैं, हमारी रेलेवेंसी इंजीनियर की होती है और हमें बना क्या दिया जाता है? टेलीकॉलर। सो आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि आप वो करो जो आप करना चाहते हो, आप वो मत करो जो दुनिया आपसे कराना चाहती है। ये नहीं है कि आपको नौकरी नहीं मिल रही है तो आप कोई भी नौकरी कर लेंगे। जस्ट सबसे पहले अपना पैशन देखा करो, आपका जो पैशन है उसी की तरफ जाओ। अगर आप अपने पैशन को देखोगे तो आपको नौकरी जरूर मिलेगी और आपके मतलब की नौकरी जरूर मिलेगी। और हां, जो भी Vacancies मैं आपको बताता हूं, अगर आपको लगता है आपने पांच दिन देखा, दस दिन देखा, पंद्रह दिन देखा, आपके मतलब का कुछ नहीं आ पा रहा है, तो आप एक काम जरूर किया कीजिए, मेरे इन वीडियोस में, मेरे इस चैनल पर और भी ऐसे वीडियोस होते हैं जो बिजनेस से रिलेटेड होते हैं। मेरी कोशिश रहती है कि आप लोगों के लिए बिजनेस से रिलेटेड वीडियोस भी बनाऊं।
कई बार क्या होता है कि हमारे अंदर एक ऐसा पैशन होता है जिसको हम बाहर निकालना नहीं चाहते या हम निकाल ही नहीं पाते हैं। हम करना कुछ और चाहते हैं और कर कुछ और रहे होते हैं। कुछ लोग बिजनेस माइंडेड होते हैं, बने बिजनेस के लिए होते हैं, उसके बावजूद वो जॉब में जा रहे होते हैं। मैं ऐसी रिसर्च करके, बुक्स पढ़ के ऐसे बिजनेस के बारे में बताता हूं जिसमें आप बिना इन्वेस्टमेंट के भी कारोबार कर सकते हैं या फिर लो इन्वेस्टमेंट के साथ भी कारोबार कर सकते हैं। तो आप उन वीडियोस को जरूर देखा कीजिए, हो सकता है आपके मतलब का कुछ निकल आए, हो सकता है आपका पैशन बाहर निकल आए। अब आपको क्या करना है, अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies हैं तो प्लीज कमेंट बॉक्स के जरिए मेरे से इंफॉर्मेशन हासिल कीजिएगा। अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies नहीं है तो प्लीज इन Vacancies को आगे शेयर जरूर कर दिया करो। हो सकता है आपके शेयर से किसी भाई, किसी बहन, किसी दोस्त को रोजगार मिल जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बन जाए। हो सकता है आपके शेयर से किसी की जिंदगी बच जाए। हो सकता है आपके शेयर से कोई दो वक्त की रोटी का मुताज है तो उसको तीन वक्त की रोटी मिल जाए सिर्फ आपकी वजह से। सो प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कर देना, हो सकता है किसी की जिंदगी बना पाओ और आपको दुआ मिलेगी उसके बाद। और ये मेरा चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और आपको क्या करना है इन Jobs के लिए, मैं आपको फोन नंबर और ईमेल आईडी डायरेक्ट नहीं बता रहा हूं, क्योंकि कई बार कुछ लोग वीडियो मेरा ये पंद्रह दिन के बाद देखते हैं, पहली बार देखते हैं, महीने के बाद देखते हैं और इतने में ये जॉब फिल आउट हो जाती है और आप उस पर कॉल करते हो तो सामने वाली कंपनी इरिटेट भी हो सकती है। तो आपको लेटेस्ट Vacancies के लिए क्या करना है, आपको मेरे टेलीग्राम नंबर nine triple eight double three double zero six eight पर एक हेलो सेंड करनी है। आपने प्ले स्टोर में जाना है, प्ले स्टोर में जाने के बाद एक मोबाइल ऐप टेलीग्राम इंस्टॉल करनी है। इंस्टॉल करने के बाद आपने मेरा phone number nine triple eight double three double zero six eight share करना है। सिक्स एट सेव करने के बाद आपको मेरे टेलीग्राम पर हेलो सेंड करना है। जैसे ही हेलो सेंड करेंगे मेरी तरफ से आपको एक लिंक आएगा। लिंक आने के बाद आपको Vacancies दिखनी स्टार्ट हो जाएंगी, जिनमें डायरेक्ट फोन नंबर्स होते हैं, डायरेक्ट ईमेल आईडीज भी होती हैं। और एक और बात, कई बार कुछ फोन नंबर्स हो सकता है गलत निकल आए, क्योंकि मेरे पास दूर दूर से फोन आते हैं, एम्प्लॉयर्स के फोन आते हैं, तो जैसी वैकेंसी आती है तो मैं पोस्ट कर देता हूं। तो कई बार बाद में पता लगता है कि वो भी एक कंसल्टेंट था, और अगर कंसल्टेंट था और आप उनको कॉल करते हो और अगर आपसे पैसे मांगे जाते हैं तो आपसे एक रिक्वेस्ट है कि किसी भी तरह का कोई भी पैसा आपने advance में किसी को नहीं देना है। और आपसे एक और बात भी शेयर करूंगा, कुछ लोग मेरे नाम पर आपसे पैसे मांग सकते हैं, बट आपसे मैं सिर्फ एक ही बात की रिक्वेस्ट कर रहा हूं कि मैं कभी भी Jobs के लिए, इन प्लेसमेंट्स के लिए किसी से भी किसी भी तरह का कोई भी advance या कोई भी लास्ट में पैसा, किसी भी तरह का कोई भी चार्ज मैं नहीं लेता हूं। मेरी ये Vacancies बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहती है। मेरी ये Vacancies सोसाइटी के लिए बिल्कुल एक सेवा रहती है। मैं किसी से कोई पैसा नहीं लेता हूं। जस्ट आप सबके लिए, मेरे भाइयों के लिए एक help रहती है। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं आज की Vacancies।
ये रही। सो, हमें एक कंपनी में रीजनल मैनेजर चाहिए। रीजनल मैनेजर, अगर मैं बात करूं आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ की, तो आपको सपोर्ट करना है और डेवलप करना है सेल्स टीम को। इसके अलावा मार्केटिंग करनी है, प्लानिंग करनी है, एग्जीक्यूट करना है प्रॉपर टीम को आपने। इसके अलावा आपको आरओआई मैट्रिक्स को अच्छे से अंडरस्टैंड करना है। अगर मैं बात करूं आपकी ज्योग्राफी नॉलेज की, तो वो आपकी रीजनल ज्योग्राफी नॉलेज बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपको डेली सेल्स एक्टिविटीज़ को अच्छे से ट्रैक करना है, अच्छे से रिपोर्ट करना है, अच्छे से डेवलप करना है, एग्जीक्यूट करना है। जितने भी सेल्स को लेकर के स्ट्रेटजीज होती हैं, मार्केट में एनालिसिस होता है। क्वालिफिकेशन की बात करूं तो पोस्ट ग्रेजुएशन कम से कम आपने कर रखी हो किसी भी स्ट्रीम में। आपके पास सेल्स टीम को मैनेज करने का एक्सपीरियंस होना चाहिए, कम से कम पाँच से दस स्टोर का एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास। आपने जनरेट करना है, मेंटेन करना है रिलेशनशिप विद सेल्स लीड्स। इसके अलावा आपके रिटन स्किल्स, आपके वर्बल स्किल्स दोनों बहुत अच्छे होने चाहिए। अगर मैं बात करूं आपकी रिक्वायरमेंट्स की, तो रिटेल मार्केट की आपको एक अच्छी नॉलेज होनी चाहिए। आपने रिटेल में काम कर रखा हो, प्रीमियम ब्रांड्स में काम कर रखा हो, ज्वेलरी में, कॉस्मेटिक्स में, परफ्यूम्स में, ऑटोमोबाइल्स में, हॉलीडेज में, या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स में, या फिर मोबाइल ब्रांड्स में आपने काम कर रखा हो। कंप्यूटर की बात करूं तो लिटरेसी आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए। आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, आपको माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट बहुत अच्छे से आना चाहिए। इसके अलावा स्टोर ओपनिंग में या फिर प्रोसेस करने में या इंप्लीमेंट करने में आपकी बहुत अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, एक पकड़ होनी चाहिए। विजुअल मर्चेंडाइजिंग की बहुत अच्छी आपके पास नॉलेज होनी चाहिए। टाइमिंग्स फ्लेक्सिबल रहेंगी, सैलरी फोर्टी थाउजेंड प्लस इंसेंटिव मिल जाएगा। इसके बाद हमें एक कंपनी में एक ऑफिस एग्जीक्यूटिव चाहिए। ऑफिस एग्जीक्यूटिव की अगर मैं बात करूं रिस्पॉन्सिबिलिटी की, तो रिस्पॉन्सिबिलिटी में आपको इनकमिंग कॉल्स जो हैं वो हैंडल करनी है, या फिर अदर कम्युनिकेशंस जितने भी होते हैं वो सारे आपने हैंडल करने हैं। फाइलिंग सिस्टम को आपने मैनेज करना है। इसके अलावा जो भी इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड की जाती है एज पर रिक्वायरमेंट वो आपने सारी मेंटेन करके रखनी है। क्लाइंट्स जो वहां पर आते हैं, विजिटर्स जो वहां पर आते हैं, प्रॉपर आपने उनको ग्रीट करना है। इसके अलावा पेपर वर्क आपने अपडेट करना है, डॉक्यूमेंट्स मेंटेन करने हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में आपने सारा काम करना है। ऑफिस के जो भी जनरल टास्क होते हैं, क्लरिकल ड्यूटीज़ होती हैं, वो भी आपने परफॉर्म करनी है। इसके अलावा ट्रैवल आपने आ, करना पड़ सकता है आपको, या फिर कंपनी के अदर एम्प्लॉयज़ ट्रैवल करते हैं, उनकी बुकिंग्स करवानी, उनके रिजर्वेशंस कराने, उनका एकोमोडेशन कराना, ये सारा आपने ही मैनेज करना है।
इवेंट्स जो हैं वो आपने कोऑर्डिनेट करने हैं एज पर नेसेसरी, मेंटेन करना है आपने सप्लाई इन्वेंट्री को। इसके अलावा ऑफिस इक्विपमेंट कुछ भी होते हैं वो आपने मेंटेन करने हैं, या एडिंग है विद क्लाइंट रिसेप्शन वो आपने एज पर देखना है। वर्चुअल असिस्टेंट का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्रिएट करने का, मेंटेन करने का, एंटरिंग इन्फॉर्मेशन करने का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर मैं बात करूं आपकी क्वालिफिकेशन की तो आपने कम से कम ग्रेजुएशन कर रखी हो, एक्सपीरियंस होना चाहिए एज अ ऑफिस असिस्टेंट का या फिर किसी ऐसे रिलेटेड फील्ड में। आपकी राइटिंग बहुत क्लियर होनी चाहिए। इसके अलावा आपकी पर्सनैलिटी बहुत वार्म होनी चाहिए, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत स्ट्रांग होने चाहिए और इसके अलावा आपके रिटन स्किल्स भी बहुत अच्छे होने चाहिए और आपके पास एक ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए, क्योंकि कंपनी की तरफ से आपको गाड़ी भी प्रोवाइड की जा रही है आने जाने के लिए। टाइमिंग्स और सैलरीज मौके पर ही डिस्कस की जाएंगी। सो ये थी जी आज की कुछ Vacancies. अगर आपको लगता है आपके मतलब की हैं तो आप कमेंट बॉक्स के ज़रिए मेरे से इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। अगर आपको लगता है आपके मतलब की Vacancies नहीं हैं तो प्लीज़ इन Vacancies को आगे शेयर करना मत भूलिएगा। हो सकता है आपके शेयर से हमारे किसी भाई बहन दोस्त को रोज़गार मिल जाए, आपके शेयर से किसी की ज़िंदगी बन जाए। मैं जो भी आपको Jobs बताता हूँ, कभी भी आपको लगे किसी भी तरह की कोई कमी है तो मुझे ज़रूर बताइएगा ताकि मैं उस चीज़ में सुधार कर पाऊँ। आप कमी बताओगे तभी सुधार करूँगा। मेरी मंशा सिर्फ आप सबके लिए कुछ करने की है। और इसके अलावा जब भी आपकी कोई जॉब लगती है, कोई नौकरी लग जाती है मेरी एक हेल्प के थ्रू, तो मुझे ज़रूर बताया करो, क्योंकि आपके कमेंट से मुझे और अच्छी प्रेरणा मिलती है कुछ और अच्छा करने के लिए, कुछ और नया करने के लिए। Thank you so much guys. मुस्कुराते रहो और मुस्कुराहट देते रहो। Thank you so much.